Hello friends, welcome back. Welcome to VideoKhazana. इस वीडियो खजाना चैनल में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। So friends, you just simply type on Google solution video by VideoKhazana. अब तक हमारे द्वारा जो भी अपलोडेड वीडियोस हैं मैथमेटिक्स के, वो आपको गूगल पर टाइप करते ही सबसे टॉप मोस्ट पर शो हो जाएँगे और आप बहुत इजीली उसको पॉलिनोमियल्स के, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस के एन नंबर ऑफ वीडियोस आप उसको सीक्वेंशियली देख पाएँगे। चलिए फ्रेंड्स, अब अगर अभी तक आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले फ्रेंड्स हमारे इस वीडियो खजाना चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाले टाइम पर आपको सभी प्रकार के educational videos, motivational videos, technical videos, journey videos, sight scene videos, kitchen recipe videos and type of category of n number of videos of selected videos आपको टाइम पर डिलीवर होते रहेंगे। और हाँ दोस्तों, बेल आइकन पर प्रेस करना न भूलिएगा, क्योंकि जब भी अगर आप बेल का बेल आइकन पर प्रेस करते हैं तो आपको हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहेगा। चलिए friends, solution video by VideoKhazana. चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं subject maths class 10 chapter 2 polynomial exercise 2.3 question 2.2 solution video by VideoKhazana. Now question number 2 is check whether the first polynomial is a factor of a second polynomial by dividing the second polynomial by first polynomial. So friends, हमारे पास जो फर्स्ट पॉलिनोमियल है that is x का square plus three x plus one. Second polynomial हमारा है थ्री एक्स की power four plus five x cube minus seven x square plus two x plus two. So friends, division करते समय आप ध्यान रखें, जो छोटी जो टर्म है उसको आप लेफ्ट पोर्शन पर रख लें और बड़ी जो टर्म है वो आपकी राइट हैंड साइड पर डिवीजन के अंदर आएगी। सो फ्रेंड्स, हमने यहाँ डिवाइड का साइन लगाते हुए सबसे फर्स्ट जो स्टेप आपको यहाँ पर ये देखना होगा कि थ्री एक्स की पावर फोर है उसको हम किस तरीके से आगे इसको सॉल्व करें।
तो उसका जो सबसे जो फर्स्ट स्टेप जो मेथड होता है वो यही होता है कि 3x की पावर 4 को सबसे पहले आप x square, जो कि x square क्या है हमारी ये फर्स्ट पॉलिनोमियल का फर्स्ट टर्म है, इस टर्म से आप इसको डिवाइड करें। डिवाइड करने पर हमारे पास 3x square ये क्वेश्चन आता है। इस क्वेश्चन के आने से हमें फायदा ये होता है कि उसको x square plus three x plus one से इसको आप मल्टीप्लाई करें। मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास जो वैल्यूज आती है that is three x की पावर फोर प्लस थ्री थ्री ज़ा nine x cube plus three x square. So friends, हमने यहाँ पर एक्सप्रेशन को यहाँ पर लिख लिया है और इसमें आप देखो साइन चेंज करो, अब प्लस की जगह माइनस का साइन चेंज हो जाएगा और सब जगह प्लस का साइन है तो डेफिनेटली तीनों जगह माइनस का साइन आता है। यहाँ पर सेम टर्म को आप देखो एलिमिनेट करो, यहाँ पर हमने सेम टर्म को यहाँ पर हमने एलिमिनेट कर दिया है। अब हम देखते हैं फाइव एक्स क्यूब और नाइन एक्स क्यूब। डेफिनेटली नाइन हमारी बड़ी टर्म हो गई है क्योंकि इसमें माइनस का साइन लग चुका है, तो डेफिनेटली साइन माइनस का ही जाएगा, माइनस फोर एक्स क्यूब। अब उसके पास देखें नेक्स्ट सेवन एक्स स्क्वायर और थ्री एक्स स्क्वायर, क्योंकि थ्री एक्स स्क्वायर हमारी साइन चेंज होकर के माइनस में आ चुका है तो माइनस माइनस हमारा प्लस हो जाता है, that is ten x square. Sign definitely minus का ही जाएगा। ऊपर बाकी जो बची हुई जो टर्म थी उसको आप एज it is नीचे उतार लेंगे, that is plus two x and plus two. चलिए फ्रेंड्स आगे का स्टेप अब हम इसको आगे देखते हैं। अब हमारे पास जो था वो था फोर एक्स क्यूब। उसी मेथड से इसको दोबारा से उसी मेथड से फॉलो अप करते हुए नेक्स्ट स्टेप आपके स्क्रीन पर ये रहा, minus four x cube divided by x square. Finally हमें क्वेश्चन मिलता है that is minus four x. Minus four x को आप दोबारा से मल्टीप्लाई करें x square plus three x plus one इस एक्सप्रेशन से, ताकि हमारे पास जो वैल्यू निकल के आएगी that is minus four x cube minus four three ज़ा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर और माइनस फोर वन ज़ा फोर एक्स। तो डेफिनेटली फ्रेंड्स हमने यहाँ पर लिख दिया है, साइन वापस चेंज होगा, माइनस की जगह प्लस और प्लस की जगह माइनस। अभी हमारे पास ऊपर सभी टर्म माइनस की है, उसको हमने प्लस लगाते हुए लेफ्ट वाली टर्म जो हमारी थी वो एलिमिनेट हो जाएगी फोर एक्स क्यूब की। बाकी जो टर्म थी हमारे पास टेन एक्स स्क्वायर और twelve x square, twelve x यहाँ पर बड़ी टर्म थी तो twelve minus ten that is two, so here it is two x square. यहाँ पर फोर एक्स हमारी प्लस में थी, ऊपर भी प्लस का साइन है तो डेफिनेटली प्लस होगा, four plus two that is six, sign हमारा प्लस का ही जाएगा और जो प्लस टू हमारा जो कांस्टेंट टर्म थी उसको एज इट इज हम नीचे लिख लेते हैं यहाँ पर। तो हमारे पास जो नया जो एक्सप्रेशन जनरेट होकर के आया है that is two x square plus six x plus two.
Now उसी थर्ड स्टेप के अंदर अब हमें क्या करना होगा फ्रेंड्स, टू एक्स स्क्वायर को वापस एक्स स्क्वायर से आप इसको डिवाइड करें ताकि आपका जो क्वेश्चन आएगा वो हमारा आएगा टू। जब टू क्वेश्चन हमारे पास आता है तो उसको वापस x square plus three x plus one से इसको मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास जो एक्सप्रेशन आएगा two x square plus six x plus two. Sign change करें, प्लस की जगह माइनस, प्लस की जगह माइनस और प्लस की जगह माइनस। फाइनली ये पूरी वैल्यू सेम है और ये पूरी वैल्यू एलिमिनेट हो जाती है यहाँ पर, और हम लास्ट में रिमाइंडर जो हमारे पास बचता है that is zero. So friends, now conclusion is the remainder is zero. So therefore x का square plus three x plus one is a factor of three x की power four plus five x cube minus seven x square plus two x plus two. So friends, अगर आपको इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हमारे इस वीडियो खजाने के माध्यम से बहुत बेहतरीन तरीके से अगर आपको इजी वे में कंफर्ट जोन में अगर आपको बहुत बेहतरीन तरीके से अगर समझ में आया हो, so friends do not forget to share and do not forget to like and definitely subscribe our channel for more videos. So friends, don't go away, stay tuned with us. We will get back to you in next video. So till then, keep watching, keep learning and keep smiling. So for so friends, thanks for watching. Goodbye.